आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही हेल्दी और टेस्टी गुड़ और तिल से बनने वाली लड्डू की recipe. til के laddu banana आपको झंझट का काम लगता है, तो मैं आपको बताने वाली हूँ बहुत ही आसान तरीके से तिल के लड्डू बनाना और बहुत ही जल्दी आप इसे बनाकर रेडी कर सकते हैं। सिर्फ 5 मिनट लगेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले गैस ऑन करके हमें तिल को भून लेना है। तो यहाँ पे तिल हमने डालकर 2 मिनट के लिए भून लिया है मीडियम फ्लेम पे। आवाज़ सुन पा रहे होंगे, तिल भूनकर रेडी है। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं। इसी तरीके से हमें तिल को भून लेना है। वापस इसी कढ़ाई के अंदर मैं थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स यानी काजू और बादाम को सेक रही हूँ। आप यहाँ पे जो भी ड्राई फ्रूट्स डालना चाहते हैं तो ये 2 मिनट के लिए इस तरीके से सेक लीजिए इसे। उसके बाद मैं सेकूँगी मूँगफली को, और मूँगफली भी हम डालेंगे तो इसे भी हम मीडियम फ्लेम पे सेकेंगे। और ये जब हम मसल कर देखेंगे इसके छिलके हटने लगेंगे तो समझिए कि ये सिक चुका है। तो ये देखिए छिलका बिल्कुल हट चुका है, मूंगफली सिक चुका है। चलिए इसे निकाल लेते हैं। उसके बाद हम इसे छिलके हटाकर और फिर इसे काम में लेंगे। तो मैंने यहाँ पे मूंगफली को निकाल लिया है। ये सब चीज़ें ऑप्शनल है। यहाँ पे तिल सेका हुआ मैंने लिया है और उतना ही मैंने लिया है गुड़। तो एक कोई भी चीज़ से आप नाप लीजिए, जितना आप तिल ले रहे हैं उतना ही मात्रा में गुड़ लीजिए। उसके बाद से आप देख सकते हैं कि जो ड्राई फ्रूट्स हमने सेक कर लिया है वो भी मैंने ले लिया है और 5 से 7 हरा इलायची मैंने लिया है। अब इन सब चीज़ों को हम पीस लेंगे मिक्सी जार में डालकर। तो तिल डाल दिया है मैंने और ये ड्राई फ्रूट्स हमने डाल दिया है और इसमें हम बारीक कट करके गुड़ डालेंगे। यहाँ पे आप बारीक कट कर लीजिए या कद्दूकस कर लीजिए गुड़ को, उसे हम डाल देंगे। और आप चाहें तो यहीं पे 1 चम्मच इसमें घी डालिए। घी मैं थोड़ा सा इसे पीसने के बाद बीच में डालूंगी। तो चलिए पहले इसे मिक्सी में घुमा लेते हैं। मिक्सी में जब इसे हम घुमाएंगे तो रुक रुक के हम घुमाएंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा हमने इसे पीस लिया है। उसके बाद इसमें हम 1 चम्मच घी डालेंगे। आप चाहें तो घी पहले भी इसमें डाल सकते हैं। फिर इस तरीके से रुक रुक कर हमें चलाना है। ये देखिए ये बहुत ही अच्छा से इसमें मिक्स हो जाएगा। ये देखिए कितना बढ़िया से तैयार हो चुका है। इसमें ज़्यादा घी भी नहीं डालना है हमें और कुछ भी नहीं डालना है और ये लड्डू बनकर बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो चलिए इसे एक बाउल में हम निकाल लेंगे। देखिए मिक्सी जार में बिल्कुल भी ये चिपका नहीं है, बहुत ही आसानी से ये तैयार हो चुका है। तो चलिए अब इसके लड्डू बना लेते हैं। साइज अपने पसंद के हिसाब से थोड़ा छोटा या बड़ा रख सकते हैं। तो है ना बहुत ही आसान इसे बनाना और कितना कम टाइम में बनकर रेडी हो गया है, उतना ही हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। तो ये थोड़ा सा हम प्रेस करेंगे और बहुत ही आसानी से ये देखिए तैयार हो गया लड्डू। तो चलिए इसे एक प्लेट में रख लेते हैं। इसी तरीके से हम सारे लड्डू को बना लेंगे।
लड्डू बनाने के लिए ना तो हमें हाथों में घी लगाना है, ना इसके लिए चाशनी तैयार करना है। बहुत ही आसानी से इतना हेल्दी और टेस्टी लड्डू बनकर रेडी हो जाता है। बनाते टाइम ये हाथों में भी बिल्कुल नहीं चिपकता है। आप देख पा रहे होंगे कि बिल्कुल भी हाथ में नहीं चिपका है। तो हमारा पूरा लड्डू बनकर रेडी हो चुका है। तो ये आप देख सकते हैं कितना कम टाइम में हमने बनाकर रेडी कर लिया है। यदि अभी तक आपने नहीं बनाया है तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। लड्डू के अंदर जो ड्राई फ्रूट्स और मूंगफली हमने डाला है वो आप नहीं डालना चाहते हैं तो उसके बिना भी आप बना सकते हैं और ड्राई फ्रूट्स को स्किप कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइए रेसिपी कैसी लगी।